हेलो प्रेंट्स आज पूरी क्लीन कर दी कैसा लग रहा हूं तो सबसे पहले तो आपका बाई का आज बड़ी है पांच फरोरी को वैसे तो मैं बड़ी सलिब्रेट नहीं करता आज तक भी मैंने नहीं किया आज तक जिंदकी में मैंने एक भी केक नहीं काटा क्योंकि मुझे नहीं पसंद यह फालतू की लपड़े लेकिन हां आप लोग यहां पर हैपी बड़ी तो लिख देना उस चे तो अच्छा लगेगा थोड़ा हो सकता है मनाई भी ले इस बार देखेंगे लेकिन वह तो तो आज का वीडियो यह है मैंने यहां पर यूट्यूब पे इतने व विंडो है साइड की विंडो है इसकी हालत बहुत अखराब हो चुकिए और मैंने खुदी किये यहां पर नेम के नीचे खड़ी कर दी कार को और मैंने यह लिए ही खासकर इसको यहां पर गंदा किया इसके काज को उपर भी देख सकते हैं यहां पर देख सकते हैं कितनी गं ना उसमें डलती है यह गोलिया इसके इतने वीडियो देख लिए मैंने सोर्स पर वेचे तो जो कार में लोग शैम्पू डालते वह नहीं डालना होता है क्योंकि वह नीचे जम जाता है और जमने के बाद वह यहां पर कार की जो पानी फैकने वाली मोटर होती है उसको रहा था तो एक बार चेक करना तो बनता है तो यह पांस गोलिया मंगाई में ने लगबख सो डेट सो रुपे की थी साइद सो रुपे की थी या दोसों की ऐसे थी कि इसके उपली खाऊ हुआ वगा कितने रुपे की थी कि एक सो बीस रुपे की तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे जानवरों की बीट वगेरे भी है कार के उपर तो इससे क्या साफ होगी या नहीं होगी कार की जो विंड्सिल्ड वोसर होता है उसमें आपको यहाँ पे या तो आरों का फिल्टर पानी डालना होता है या जो भी नॉर्मल पानी हो तो अगर उसको थोड़ा साफ करके डाले ताकि वहाँ पे मोटर खराब ना हो और इसकी जो नल्किया बगेर होती है काई नहीं बनती है जिस से की वो नल्किया खराब नहीं होती है कैसे खुलेगा मेरे पास फोन पकनने के लिए जुगार करना पड़ीगा यह वेस्टेरिंग में पसा दिया है तो अब इसको खौलता हूं सबसे पर लिए और आज इसको टेस्ट करी लेंगे नर्मल वाटरस चैस जद्ने शाफ होता है यह इससे जद्ने साफ होता है यह तो यह पर एक गोलीगी जुटत रहती है तो मैं एक गोली निकाले ता हूँ यहां पे चार गोलिया और है इसमें तो हम क्या करेंगे ना पहले एक साइड में नॉर्मल वाटर से साप करेंगे और फिर यहां पे दूसरी साइड में मैं आपको बाद में करके दिखा देता हूँ तो अब मैं यहां पे लगा दिया हूँ सबसे पहले तो इसमें नॉर्मल वाटर है अगर मैं इसको चलाओंगा तो ये दोनों वाइपर साथ में चल जाएंगे और दोनों साइड से साप हो जाएगी तो हम क्या करने वाली है ना एक साइड में इसको बंद कर देंगी वाइपर को सबसे पहले इनका कच्रा साथ कर देते हैं क्योंकि कच्रे में तो ये वैसे इसाथ नहीं होगा उस वाइपर कोटा देते हैं उसको बाद में करेंगे इससे इसाथ होने देते हैं यह चोटा वाला है लेगिन फिर पता तो लगी जाएगा यहां पर कार में से यह पहले हटा दिया अगरो इनसे क्या ना दारिया बनती है अगर आप वाइपर तलाते हो वाइपर तलाते हो तो इसको मैंने उपर कर दिया और इसमें जो यह वोसर है इसके उपर में कुछ रख दूँगा जिससे की वो साइड वाला इस लेगा क्या रखों क्या रखों यह रख देता हूं मैंने यहां पर इसके उपर इट रख दिया इस वोसर के उपर और इसके वाइपर को भी उपर गर दिया है अब चालू करते है कार का इगनिशन अब होगा यहां पर इस साइड से साफ होगा अब देखते है कैसा साफ होता है यह यह आवाज क्या आती है यह बार बार जब भी ओन करते है तो यह air circulation on off वाली आवाज पहले आती है चालू करते है वाईपर को कि अगया इतना साप देख सकते हैं बार चे भी दिखा देता हूं यहां पे मैंनी लग बगए कि दस बार सेकिंड तक इसको चलाया है वह देखना पड़ेगा भी क्लिप में कि सामनी से दिखा देता हूं कैसा साप हुआ है यह देख सकते हैं आप इधर से भी दिखा देता हूं यह साप नहीं हुए बीट बगेर है और यहां तक आदा साफ हो गया तो देखते हैं यह साइड साफ होती है कि आ वह डालने के बाद अब क्या करेंगे ना अब कुछी नहीं करेंगे उस साइड भी बंद नहीं करेंगे नहीं करेंगे उस उसके वाइपर कोटा देंगे और फिर चलाएंगे ताकि कम पेरिजन तो पता चले सबसे पहले फिल्टर पानी डालना पड़ेगा इसमें इसके वसर को फुल बढ़ना पड़ेगा तो मैं आप फिल्टर पानी लेता हूं और फुल बढ़ देता हूं कि जो एक टेबलेट है यह फुल बसर में के लिए होती है तो पानी लेता हूं मैं यह आरो में इतना पानी था क्योंकि पानी कोई निकाल ले गया पहले आरो का तो इतना तो डाल देते हैं साइड इसमें भी बढ़ सकता है और वह बढ़ गया अब लाते हैं गोली कार की गोली कार की गोली दे कार को दे दे यह आप को दीखाते तो हो हापै के सी कोली है अ देख हुल जा फासा है कि यह वाओ कंए यह से आती है जो गाहते है पेंग हो गोली देदितीए वे से आती है गावे बेस वाली गोड़ी तो इसको लाल दे उसमें अपने आप गुलेगी या नहीं गुलेगी है पहले इसको चेक ही करते हैं यहाँ पर उपर पकड़ गया है क्या गुलेगी या नहीं गुलेगी अब डाल तो दी मेंने कितनी देरे में बूल जाएगी है यह नहीं पता है कार कोई लाते है थोड़ी बोनट को बंद करते है अब की बार वहाँ पर इट रखेंगे क्यों असरी है तू अब की बार यह छोटा पता लेके गया हूँ यह रख दिया इसे तो अभी यहाँ पर लगबख 10-15 विंड मेंने वेट कर लिया है ताकि वो गूल जाए अराम से तो अभी चालू परते है कार को और अभी चलाते है देखते है कुछ प्रकाता है क्या एक दो तीन अभी यहाँ पर जगार से आ रहे है पांस सेगेंड हो गई है यह बीच सेगेंड ही चलाएंगे इसको भी दस सेगेंड यह हो गई बीच सेगेंड अब देखते है बार चले के यार साब तो हुआ है वेसे मैं सोचता था कि क्या ही होता होगा इन गोलियों से यहाँ जो बीच थी वो भी साफ हो गई इधर से दिखेगा इधर से दिखेगा उस साइड में नौर्मल पानी से बीच साफ नहीं हो रही थी देख सकते हैं यहाँ पे यह मैंने लगा दिया था इसके उपर देख सकते हैं इसके उपरी पानी आगया यहाँ पे बीच्टी साफ नहीं होई देगना उस साइड की वीच साफ हो गई अब इसको भी घर देखते हैं यह यह भी हो जाती है यहां पे जगा निकल रहे है गोलिय की विज़े सी और यहां पे कुछ भरारा भी निकल रहा है पानी अब देखते है बार चल की वह एक एक वींड तो साफ नहीं हुई लेकिन बाकी यह वाली तो नहीं हुई और बाकी यहां पर पुरा काच साफ हो गया पढ़ता है थोड़ा बहुत फरकता है तो बस यह था आज का वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक कर देना और नहीं आया हो तो डिसलाइक कर देना और कमेंट करके ज़रूर बताना कमेंट किया करो कुछ भी किया करो लेकिन कमेंट किया करो और हैपी बड़े भी लिख द झाल्ट